हाय गाइस, आज की इस वीडियो में अपन लोग बात करने वाले हैं scripting for fact short videos. देखिए, आज की इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखते हो ना तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझने को मिलेगी, लाइक scripting से रिलेटेड। और अगर अपनी scripting सही हुई ना तो लिटरली बताता हूँ आपके फैक्ट शॉर्ट वीडियोस पर व्यूज इंक्रीज होने वाली है, लिटरली गारंटी के साथ बताता हूँ। अगर आपको विश्वास ना होता हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, सारी चीज़ें अप्लाई करिए, थोड़ा दिन इंतजार करिए, और फिर भी कुछ नहीं होता है ना तो इसी चैनल पर आना यार, अनसब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन पर फीडबैक जरूर दे देना। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें समझना है कि आखिरकार ये scripting है क्या। अगर बेसिकली कहें तो scripting क्लासीफाई और समराइज करना होता है। मतलब हमारे पास ढेर सारी चीजें हैं, उनको एक जगह पर अपने को क्लासीफाई करके समराइज करके रखना है एंड देन पब्लिक तक उसे रिप्रेजेंट करना है। ये वही हमारी scripting. अब scripting को तो हमने समझा कि क्लासीफाई और समराइज करना है किसी चीज को, लेकिन हमारे पास वो चीज अवेलेबल भी होनी चाहिए। तो वही चीज होती है मेरे दोस्त कंटेंट। आपको कंटेंट ढूंढना पड़ेगा, तभी आप उसको क्लासीफाई करके समराइज करके लोगों तक प्रेजेंट कर सकते हो, रिप्रेजेंट कर सकते हो। अब ऐसा नहीं है कि अपन लोग मार्केट में निकल गए कंटेंट की खोज के लिए, चीज़ों की खोज के लिए। मार्केट पर अगर अपन लोग निकल जाते हैं तो मार्केट पर ढेर सारी चीज़ें हैं, तो क्या सारी चीज़ों को अपन लोग इकट्ठा करके लेते आएंगे? बिल्कुल नहीं। हमें करना क्या पड़ेगा, हमें सबसे पहले टॉपिक डिसाइड करना पड़ेगा एंड उसके हिसाब से कंटेंट को लाना पड़ेगा एंड देन उसे क्लासीफाई समराइज करके लोगों तक रिप्रेजेंट करनी होगी। तो हमें सबसे पहले कंटेंट निकालना पड़ेगा। चलिए, मैं समझ रहा हूं कि आपने टॉपिक डिसाइड कर लिया, कंटेंट भी निकाल लिया है। अब आपको करना क्या है, उसे इस प्रकार से क्लासीफाई समराइज करना, इस प्रकार से उसकी scripting करनी है कि लोग आपके वीडियोस को आखिर तक देखें, आपके वीडियोस की रीच बढ़े। इसलिए आपने इस वीडियो पर क्लिक करा है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को। देखिए, सबसे पहले समझते हैं scripting for fact short videos है क्या। देखिए दोस्तों, scripting for fact videos मैंने ऑलरेडी दो वीडियो कवर कर रखी है, like scripting for fact long videos and scripting for fact short video. उन दोनों वीडियोस को देख लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि वो वीडियोज बेस है scripting के लिए। तो उन वीडियो को देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, मैं आपको बहुत ही ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर समझते हैं कि आखिरकार scripting कैसे तैयार करें। अब देखिए, scripting करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि फैक्ट शॉर्ट वीडियोज ग्रो कैसे करती है, रीच व्यूज कैसे आती है। वो तभी आती है मेरे दोस्त जब इसमें ऑडियंस रिटेंशन ज़्यादा होती है। अब ऑडियंस रिटेंशन एक ऐसी चीज़ है ना जो हमारे हाथों में है। हम चाहे तो अपनी ऑडियंस रिटेंशन को इंक्रीज कर सकते हैं, हम चाहे तो अपने ऑडियंस रिटेंशन को डिक्रीज भी कर सकते हैं। अब आप कहोगे ऐसा कैसे? ऑडियंस रिटेंशन मतलब बेसिकली ये होता है कि वीडियोस जो आपकी चल रही है आपके चैनल पर, उसको कोई भी बंदा कितने समय तक, कितने सेकंड, कितने मिनट तक देख रहा है, वही परसेंटेज होता है ऑफ टोटल वीडियो ड्यूरेशन का, ठीक है, समझ गए। तो इसको अपन लोग कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? अपन लोग इसलिए कंट्रोल कर सकते हैं क्योंकि वो वीडियो हमारी है, उस कंटेंट को हमने रेडी करा है, उस कंटेंट को हमने पब्लिश करा है, हमें पता है कि उस कंटेंट में है क्या और हमें ये भी पता है कि उस कंटेंट को कौन बंदा कितने समय तक देखेगा। तो अपन लोग यहाँ पर डिसाइड बढ़िया तरीके से कर सकते हैं कि वो कंटेंट में ऑडियंस रिटेंशन कितना आने वाला है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको किसी चीज़ के बारे में पता है और मैं कहूं कि उस चीज़ को आपको इंक्रीज करना है तो आप इंक्रीज कर सकोगे, लेकिन कैसे कर पाओगे? जब उसके बारे में आपको सही ज्ञान प्राप्त होगी। तो वही चीज़ मैं scripting के जरिए आपको बताना चाहता हूं। ऑडियंस रिटेंशन हमें इंक्रीज करना है अपने Fact shorts का, तभी उसमें व्यूज इंक्रीज होगी। अब देखिए, जो Fact shorts होती है ना मेरे दोस्त, ये 60 सेकंड से नीचे की होती है, ठीक है। तो हमें जो scripting करनी है उसका जो ड्यूरेशन होगा वो 40 से 50 सेकंड का ही होगा। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, जो शॉर्ट्स देखते हैं, मैं रहूं चाहे आप रहे, कोई भी यूजर अगर शॉर्ट्स देखता है यूट्यूब पर तो वो ऐसे ही बौखलाया रहता है, उसे जल्दी रहती है कि मैं उसको स्क्रॉल करता जाऊं। किसी भी बंदे के पास इतना समय नहीं कि वो स्क्रॉल करा 40 सेकंड दिया, स्क्रॉल करा फिर से 40 सेकंड दिया, स्क्रॉल करा फिर से 40 सेकंड दिया। नहीं, समय नहीं है ना आपके पास, ना हमारे पास, ना किसी भी शॉर्ट यूजर के पास। तो आपकी वीडियो में क्या क्वालिटी है कि वो बंदा 40 सेकंड आपकी वीडियो देखेगा, वही, वही चीज हमें scripting में करना है। और कैसे करना है यही तो इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आपको scripting कैसे करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको अपने script में 5 से 10 सेकंड पहली, पहली 5 से 10 सेकंड ऐसा कुछ लिखना है जिसकी वजह से ऑडियंस उस चीज को जानने के बारे में, उस चीज के लिए लास्ट तक, आखिर तक रुके रहे। समझिए मेरी बात को। आपको अपने scripting के 5 से 10, स्टार्टिंग के 5 से 10 सेकंड में कुछ ऐसा लिखना है जिसकी वजह से ऑडियंस आपकी वीडियो में लास्ट तक बने रहे उस चीज को जानने के लिए। अब ये होगा तभी जब आप उस वीडियो के स्टार्टिंग के 5 से 10 सेकंड में कुछ ऐसे टॉपिक के क्लू दे जाओ, कुछ ऐसे टॉपिक के क्वेश्चंस दे जाओ जो लोग देखकर बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस हो जाएं और उसके सॉल्यूशन को जानने के लिए, उसके बारे में समझने के लिए ऑडियंस वीडियो को लास्ट तक देखे। क्योंकि देखिए, हमारी वीडियो की ड्यूरेशन 40 से 50 सेकंड की ही है और लोग 40 से 50 सेकंड अपना देना चाहेंगे अगर वैसा हमने कुछ, अ, suspense क्रिएट कर दिया तो। अब कहोगे आप कि भाई साहब suspense suspense ये बहुत हमने सुन लिया है ऑडियंस टेंशन को इंक्रीज करने के लिए। बताओ जरा Fact shorts में कैसे suspense क्रिएट करें, बताओ जरा लोगों को कैसे बांधे रखे 40 सेकंड तक Fact शॉर्ट में। तो भाई साहब बताऊंगा ना, बिल्कुल बताऊंगा। अब आपको करना क्या है कि सबसे पहले देखिए, Fact शॉर्ट के आप दो प्रकार के script लिखोगे। एक तो top 5 fact, like top 1, top 2, top 3। एक इस प्रकार की script होगी जिसमें एक ही टॉपिक को आप एक्सप्लेन कर रहे होंगे। तो पहला जो तरीका है या फिर पहले तरीके की जो scripting है, like fact number one, fact number two, fact number three, इसमें आप करोगे क्या कि दो ऐसे फैक्ट चुन लो, दो ऐसे फैक्ट चुन लो जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और उसके जो क्लू हैं, उसके जो ऐसी चीज़ जो कि उसका मेन है, या फिर अगर प्रॉब्लम वहाँ पर नहीं बन रही तो आप प्रॉब्लम क्रिएट करो और उसको स्टार्टिंग में डाल दो। अब जैसे आप प्रॉब्लम डालते हो, प्रॉब्लम में आपको अपनी आवाज़ देनी है, ऑब्वियस सी बात है यार, फैक्ट शॉर्ट में आप अपनी वॉइस ओवर ही दोगे, तो वॉइस ओवर के जरिए आपने प्रॉब्लम बता दिया, साथ ही साथ आपको वीडियो एडिटिंग में उससे रिलेटेड इमेज लगानी है with blur effect, with blur effect. लोगों को पता नहीं चलना चाहिए कि इमेज में क्या है, ब्लर रहे, लोगों को दिखे लेकिन अंदाजा ना हो कि इस इमेज में है क्या, ब्लर रहनी चाहिए और आपकी आवाज़ में वो क्यूरियो क्यूरियोसिटी रहनी चाहिए, ठीक है। क्यूरियस कर रहे हो आप अगले वाले को, ये आपकी आवाज़ में होनी चाहिए। एंड then ये पाँच से दस सेकंड में आपने कवर कर दिया तो ऑटोमेटिक जो suspense है वो क्रिएट हो जाएगा, लोग क्यूरियस हो जाएंगे और उस चीज़ के बारे में जानने के लिए, अगर उस चीज़ को नहीं भी जानेंगे ना, तो आपने अगर ऐसा हार्ड कोर फोटो के ऊपर ब्लर लगा दिया है तो उस फोटो को क्लियर देखने के लिए लास्ट तक रहेंगे आप। और मेरे दोस्त शॉर्ट में ऐसा टाइम ड्यूरेशन नहीं होता कि मैं स्किप करके चला जाऊं, शॉर्ट व्यक्ति देखेगा ही उस चीज़ को जानने के लिए, तो suspense क्रिएट करो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, बस हल्का सा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत है। यहाँ तक समझ गए मेरे दोस्त आपको करना क्या है। अब आगे आगे अगर मैं आपको बताऊं तो अब आपको करना क्या है, script कैसे तैयार करनी, इसका एक फॉर्मेट बता देता हूँ। सबसे पहले आप डेट लिखो, टॉपिक का नाम लिखो एंड then start करो। आपका जो script है वो तीन पार्ट में डिवाइड रहना चाहिए, part one, part two, part three. First part intro, second part body, third part आपका आउटरो। Intro में आप वही जो टॉप टू फैक्ट है उसके प्रॉब्लम लिखोगे, उसके scripting में ही आपको प्रॉब्लम लिखना है अच्छे से, उसका context with context, fact number one, fact number two, क्या आप जानते हैं इससे शुरू करना है, मतलब क्वेश्चन से शुरू करना है। ये सारी चीज़ें हमने बेसिक में क्लियर कर रखी है, तो उन दो videos को देख लीजिएगा। उसका साइड में ही आप वहाँ पर लिख दीजिए कि ये पिक मुझे ब्लर करना है Kinemaster में थोड़ा सा एनिमेशन के साथ, ईजी है, आसान है। उसके बाद आपको बॉडी पार्ट पे आना है, वहाँ पर आपको fact number five, fact number four, three, two, one, two one में कौन सा रहेगा जो आपने स्टार्टिंग में बात करी थी। Then outro, guys channel को सब्सक्राइब करिए, ये वो। तो समझ गए किस प्रकार से आपको scripting करनी है। सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत ही अच्छे से बेहतरीन तरीके से समझा दी। ये सारी चीज़ें करने के बाद उम्मीद करूंगा कि आप बहुत ही अच्छे से चीज़ों को कर रहे हैं और करने वाले हैं, ठीक है। फिर भी कोई दिक्कत होती है, परेशानी होती है तो कमेंट बॉक्स पर ज़रूर अपना फीडबैक दीजिए और इस चीज़ को अप्लाई करिए अच्छे से। वीडियो समझ में नहीं आई तो रिपीट करिए, देखिए, अपना समय व्यतीत करिए, चीज़ों को सीखिए, क्योंकि सीखने से व्यक्ति आगे बढ़ता है ना कि पीछे। समझ गए? Thank you so much इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। भाई साहब गर्मी बहुत है, इस गर्मी में भी आप लोगों के लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ, तो इसके लिए एक लाइक बनता है यार इस वीडियो पर, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। Thank you so much.